Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे the revolutionaries के बारे में। Revolutionaries कौन है, क्या है, वो सारी चीजें हम आपको इस Video में बताने वाले हैं, समझाने वाले हैं। अब देखिए, पिछले Video तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, पिछले Video तक जो पढ़ा है उसे कनेक्ट करो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज वही है। हमने ये देखा कि कंजर्वेटिव्स जो थे ना वो पावर में आ गए। 1815 कंजर्वेटिव्स पावर में आए नेपोलियन को हरा के। अब कंजर्वेटिव्स का दबदबा है, अब कंजर्वेटिव्स का दबदबा है, लेकिन वो कंजर्वेटिव्स अलग तरीके से रूल करेंगे। मतलब जो लिबरल नेशनलिस्ट थे, ठीक है, जो नेशनलिज्म था, लिबरलिज्म का जो आइडियाज थे, उन आइडियाज को फ्लरिश नहीं करने देंगे। तो क्या फ्लरिश होगा? तो हम क्या कहेंगे, द आइडिया ऑफ कंजर्वेटिज्म। समझाया था मैंने कि कंजर्वेटिव्स की जो सोच है, पुराना ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन जो है, मोनार्की वगैरह जो है, ठीक है, स्ट्रिक्ट कंट्रोल हो, सेंसरशिप हो, फ्रीडम ना दी जाए, लोग क्रिटिसाइज ना करें, इन सारी चीजों को, इन सारी चीजों को डोमिनेंस मिलेगी। ठीक, अब जब ये सारी चीजें फोरफ्रंट पे आ गई, ये सारी चीजें आगे आ गई है, मतलब कंजर्वेटिज्म आगे आ गया है, तो इसके चलते क्या होगा, कंजर्वेटिज्म आगे आ गया है और लोगों ने लेकिन आजादी का स्वाद चख चुके थे फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में। लिबरलिज्म, नेशनलिज्म के आइडियाज क्या थे, राइज हुए थे किस टाइम पीरियड में? तो आप देखोगे 1789 से, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद से ही क्या है, लिबरलिज्म, नेशनलिज्म के आइडियाज राइज हुए थे। ठीक है, ये कहानी है, ये मतलब पूरा बैकग्राउंड मैंने आपको समझा दिया। अब वहीं पे क्या होता है, कंजर्वेटिव्स के पावर में आने के बाद में revolutionaries का राइज देखने को मिलता है। Revolutionaries कौन है ये समझो। तो देखो, conservative regime after 1815 drove many liberals and nationalists underground. Try to understand each and every line written in the NCERT. हर एक स्टेटमेंट को समझने का प्रयास करा करो। क्या होता है कि जैसे ही कंजर्वेटिव रिजीम पावर में आए ना, तो जितने भी लिबरल नेशनलिस्ट थे, जो लिबरलिज्म में नेशनलिज्म में विश्वास रखते थे, उन्होंने क्या बोला, समय आ गया है, अंडरग्राउंड हो जाया जाए। क्यों? क्योंकि कंजर्वेटिव्स का जो मूड था वो किस तरह का था पता है, इस पॉइंट पे, मतलब कंजर्वेटिव्स पावर में आने के बाद में, नेपोलियन को हराने के बाद में, कंजर्वेटिव्स का मूड इस तरह का था कि अब बाप का बेटे का सबका बदला लेगा फैजल। ठीक है, मतलब conservatives were in the mood कि हाँ, जो भी हमारे साथ हमारी मोनार्की को खत्म किया गया था ये लिबरलिज्म नेशनलिज्म के नाम पे, अब हम सबका बदला लेंगे। तो उसके चलते क्या है, लिबरल नेशनलिस्ट जो थे ना, उन्हें डर लगा, तो लिबरल नेशनलिस्ट सारे अंडरग्राउंड हो गए। उन्होंने बोल दिया कि बस हाइबरनेशन में चल दो अब। ठीक है, अब क्या हो रहा था, तो उसी टाइम पीरियड में क्या हो रहा था कि ओपनली आप कंजर्वेटिव्स को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हो, ठीक है, उनके पास पावर थी, ठीक है, पॉलिटिकल पावर कंजर्वेटिव्स के पास में थी, तो ओपनली जब कुछ नहीं कर सकते हो आप, तो आप कैसे करोगे, सीक्रेटली करोगे, वेरी सिंपल। ठीक है, तो तब क्या होना स्टार्ट होता है, secret societies sprang up in many European states to train revolutionaries and spread their ideas. Simple word जो है revolutionaries का वो है क्रांतिकारी। ठीक है, क्रांतिकारी शब्द सुनते से किसकी याद आई, वीर भगत सिंह। ठीक है, तो अब देखो क्रांतिकारी शब्द का मतलब क्या है यहां पे, तो क्रांतिकारी शब्द का मतलब यहां पे यह है कि अब जब लिबरल्स और नेशनलिस्ट अंडरग्राउंड हो गए, कंजर्वेटिव्स पावर में आ गए, तो अब आप उस कंजर्वेटिव रिजीम को अपोज कैसे करोगे? अपोज तो करेंगे क्योंकि लोग स्वाद चख चुके थे आजादी का, ठीक है, तो बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटीज बनना स्टार्ट हो गई है जो ट्रेनिंग देती थी किसे, revolutionaries को ट्रेनिंग देती थी। Revolutionaries कौन? तो मतलब वो लोग जो वायलेंस में विश्वास रखते हैं, जो रेडिकल होते हैं, जो ये बोलते हैं कि कंजर्वेटिव रिजीम गलत है, इसे पलट दिया जाए। कैसे पलट दिया जाए? जैसे पलट सकते हो वैसे पलट दिया जाए। तो revolutionaries मतलब वो लोग हो गए। यहाँ पे देखो हम यूरोपियन कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, यूरोपियन कंटेक्स्ट में यहाँ पे revolutionaries को क्रांतिकारियों से जोड़ा गया है। क्रांतिकारी मतलब who believed in the violence and overthrow of conservative regime which was restored after the treaty of Vienna. Treaty of Vienna के बाद में जो कंजर्वेटिव रिजीम को रिस्टोर किया गया था उसको हटाने में विश्वास रखते थे। और ये जो ग्रुप था, ये ग्रुप था revolutionaries का। आया ना समझ में? ये कहानी है। तो the what what were the ideas of revolutionaries? So they were having a commitment to oppose the monarchical forms that had been established after the Vienna Congress, Treaty of Vienna के बाद में जो कंजर्वेटिव ऑर्डर एस्टैब्लिश किया था ना, उसको अपोज करते थे। And to fight for liberty and freedom. देखो अच्छे से समझना, तो सर लिबरल्स और revolutionaries अलग अलग है क्या? तो टेक्निकली अलग अलग है, लेकिन उनका आइडिया जो है ना वो एक ही है, मतलब ग्रुप एक ही था। वो भी revolutionaries भी क्या लिबर्टी, फ्रीडम, इन सारी चीजों को ही चाहते थे। बस अब ये था कि उस लिबरलिज्म में जो लोग इस तरह से मोनार्कियल सिस्टम को हटाने की बात करने लगे उन्हें revolutionaries कहा जाने लगा। जो इन एक्टिविटीज में एंगेज हो गए कि हाँ सीक्रेट सोसाइटी बनाएँगे, मोनार्कियल सिस्टम को अपोज करेंगे, वो revolutionaries कहलाने लगे। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखना revolutionaries क्या, तो revolutionaries का अगर आइडिया देखोगे तो they were having a commitment to oppose the monarchical form that had been established after the Vienna Congress and to fight for liberty and freedom. ठीक है, most of these revolutionaries also saw the creation of nation states as a necessary part of this struggle for freedom. अब क्या है, ये चीज ध्यान रखना कि जो revolutionaries थे ना, इनका ये मानना रहता था कि हमें जो फ्रीडम चाहिए, जो लिबर्टी चाहिए, वो कैसे मिलेगी, जब हम अपना एक खुद का देश बना पाएँगे। पॉइंट टू बी नोटेड, ठीक है माय लॉर्ड, <laughs> क्या है पॉइंट यहां पर नोट करने वाला कि ये जो revolutionaries है क्या कह रहे हैं, नेशन स्टेट बनना चाहिए। आगे आप इटालियन यूनिफिकेशन के बारे में पढ़ोगे, एक रेवोल्यूशनरी के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, गुजिपी मसीनी, ठीक है, गुजिपी मजीनी के बारे में जब आप पढ़ोगे तो जुजिपी गुजिपी अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है, तो हम स्पेलिंग ध्यान रख लें इसके लिए। गुजिपी मजीनी की अगर हम बात करें तो गुजिपी मजीनी एक रेवोल्यूशनरी है जिनका आइडिया, जैसे अगर आप देखोगे ना क्या आइडिया है revolutionaries का आइडिया इस चीज पर बेस्ड है कि एक नेशन स्टेट का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब तक आपके पास में एक राष्ट्र नहीं होगा, राष्ट्रवाद नहीं होगा, तो आप किसके लिए लड़ोगे, किसको हटाओगे, ठीक है। तो इटालियन यूनिफिकेशन का प्रयास जो है गुजिपी मजीनी करते हैं, ये ध्यान रखना। कौन है गुजिपी मजीनी, अभी समझाता हूं मैं आपको। क्लियर हुआ? तो revolutionaries क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है, वो समझ में आ गई आपको कहानी। चलो, तो गुजिपी मजीनी की अगर हम बात करें तो he was Italian revolutionary born in Geneva, ठीक है, बॉर्न इन जेनेवा 1807, 1807 में इनका जन्म हुआ, ठीक है। He became a member of secret society of the Carbonari, ठीक है। तो सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बोनरी क्या है, ये सीक्रेट सोसाइटी है, सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बोनरी। जैसे क्या है, यंग इटली भी एक सीक्रेट सोसाइटी है, यंग यूरोप भी एक क्या है, सीक्रेट सोसाइटी है। तो ऐसी एक सीक्रेट सोसाइटी थी कार्बनरी, ठीक है, secret society of Carbonari Italy, ठीक है। तो उसके मेंबर बनते हैं गुज़ेप्पे मज़ीनी। अब यही इंसान जो है गुज़ेप्पे मज़ीनी यहाँ पे भी है, ठीक है, ये यंग थे तब की है, थोड़े बूढ़े हो गए, बाल बाल चले गए तब की ये फोटो है, ठीक। तो गुज़ेप्पे मज़ीनी का एक बहुत मतलब आप पॉलिटिकल साइंस जब आगे पढ़ेंगे ना इलेवन ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में, तब आप और पढ़ेंगे गुज़ेप्पे मज़ीनी के बारे में कि नेशन स्टेट पर इनका बहुत इंपॉर्टेंट काम रहा है कि नेशन स्टेट क्या होते हैं, इस स्टेट का बनना क्यों जरूरी है, मतलब उस पर इनकी फिलोसफी समझना आप, ठीक है। तो Giuseppe Mazzini Italian revolutionary born in Genoa, ये चीजें ध्यान रखने वाली, कहां पैदा हुए थे, ठीक है, आ, किस सीक्रेट सोसाइटी का पार्ट बने थे पहले, सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बनरी, ठीक। अब उसके बाद क्या होता है, देखो अब जब ये सीक्रेट सोसाइटी में काम कर रहे हैं तो कंजर्वेटिव्स इनको बोलेंगे कि आओ बैठो चाय नाश्ता पानी करो, नहीं, कंजर्वेटिव्स तो इन्हें क्या देखेंगे, एनिमी की तरह देखेंगे, अपने एक दुश्मन की तरह देखेंगे। तो वही चीज बताई गई है, as a young man of 24 he was sent into exile, देश निकाला दे दिया, बोल दिया कंजर्वेटिव्स ने, बोल दिया बाहर कर दो, ठीक है, मतलब जो इटालियन प्रिंसली हाउसेस थे तो उन्होंने बोल दिया क्या है, इटालियन प्रिंसली हाउसेस मतलब कि वो कंजर्वेटिव्स जो किसी भी तरह की आ, कह सकते हैं कि एक्टिविटीज उनके अगेंस्ट टॉलरेट नहीं करते थे, जो ऑटोक्रेटिक थे, उन्होंने क्या बोल दिया कि इस आदमी को, इस आदमी का यहां रहना हमारे लिए मतलब कंजर्वेटिव ऑर्डर के लिए क्या है, आ, अच्छा नहीं होगा, इस, इस इंसान को बाहर दे दो, निकाल दो। तो as a young man of 24 he was sent into exile in 1831 for attempting a revolution in Liguria, ठीक है। तो लिगुरिया इटली में इन्होंने क्या है एक अटेम्प्ट किया कि रेवोल्यूशन लाया जा सके। तो देखिए the basic idea of the revolutionaries was to bring revolution. Revolutionaries के आगे आप समझोगे ना तो revolutionaries क्रांतिकारी क्या लाएगा, क्रांति लाएगा। तो उसी तरह से revolutionaries रेवोल्यूशन में विश्वास रखते थे। जैसा एक फ्रेंच रेवोल्यूशन था जहां पे लोगों ने हथियार उठाना पड़ा तो हथियार उठाए लेकिन बदलाव लाया। तो वैसे ही क्या है कि गुज़ेप्पे मज़ीनी भी एक रेवोल्यूशनरी थे, उन्होंने बदलाव का प्रयास किया, ठीक है, रेवोल्यूशन लाने की, क्रांति लाने का प्रयास किया, लेकिन in his failed attempt he was sent into exile, ठीक है, इन लिगुरिया। फिर उसके बाद में क्या होता है, फिर अंडरग्राउंड रह के, बाहर रह के, देश के बाहर रह के उन्होंने काम किया। He subsequently founded two more underground societies. तो देश से बाहर निकलने के बाद दो और सोसाइटी बनाई उन्होंने, जैसे यंग इटली इन मार्सेल्स, ठीक है, और दूसरी क्या यंग यूरोप इन बर्न। तो जैसे फ्रांस में बर्न मतलब क्या है, स्विट्जरलैंड में, तो यंग इटली और यंग यूरोप दो और सीक्रेट सोसाइटीज बनाई, ये भी ध्यान रखना। यंग इटली जो है तो यंग इटली इटालियन यूनिफिकेशन के लिए ही कहां पे बनाई उन्होंने, फ्रांस में मार्सेल्स में बनाई। और दूसरा क्या यंग यूरोप जो है वो बर्न में बनाई, बर्न स्विट्जरलैंड में बनाई। तो this was the contributions of Giuseppe Mazzini, this was the basic facts, basic ideas which you are required to understand about Giuseppe Mazzini, जो आपको इस चैप्टर में पढ़ना है वो समझाया, ठीक है। उसी के साथ साथ में एक बेसिक आइडिया कि revolutionaries क्या है, ठीक है, revolutionaries क्या है। तो अब देखो आपने कितने सारे शब्द पढ़ लिए, नेशनल मतलब नेशनलिस्ट, नेशनलिज्म आइडिया, ठीक है, revolutionaries जो है तो वो लिबरलिज्म आइडिया जो है, आइडियोलॉजी जो है, नेशनलिज्म भी कहां से निकल के आया, लिबरलिज्म से ही निकल के आया, लेकिन अलग अलग कैटेगरी में। तो जो क्रांतिकारी थे उनको रेवोल्यूशनरी बोला जाने लगा, कंजर्वेटिव्स कंजर्वेटिज्म, ठीक है, लिबरल्स लिबरलिज्म। तो ये सारे आइडियाज भी समझते चलना, ठीक है, ये सारी चीजें हो गई। अब आगे बढ़े तो अब देखो क्या है, अब आता है आपके पास में गुज़ेपे मज़ीनी का क्या सोचना था, what was the idea of Giuseppe Mazzini? ये आइडिया इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन वन मार्क्स में बन जाते हैं बहुत आसानी से। एग्जामिनर के लिए भी कुछ नहीं करना है, स्टेटमेंट उठा के लगाना है और पूछ लेना हु सेड दिस स्टेटमेंट, ठीक है, आपके टीचर्स के लिए भी आसान हो जाता है। तो इनको स्टेटमेंट्स को बहुत अच्छे से ध्यान रखना। और मैंने आपको बताया भी था, एक इंसान तो बहुत बोलता है इस चैप्टर में, क्या नाम है, ड्यूक मेटरनिक, अभी पढ़ेंगे। तो अब जैसे यहां देखें तो what was the idea of Giuseppe Mazzini? He believed that God had intended nations to be the natural units of mankind. ठीक है, गुज़ेपे मज़ीनी का क्या मानना था, जैसे आपने देखा कि revolutionaries का क्या, क्या सोचना था कि नेशन स्टेट्स का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, वही चीज यहां दर्शाई गई है कि गुज़ेपे मज़ीनी का क्या मानना था कि God had intended nations to be the natural unit of mankind. ठीक है, कि भगवान खुद चाहते हैं कि कोई भी एक नेशन यूनिट क्या रहे, नेचुरल यूनिट ऑफ मैनकाइंड रहे। मतलब सारे लोग अगर वहां के एकजुट होना चाह रहे हैं, इटाली, इटालियन स्पीकिंग पॉपुलेशन अगर एकजुट होना चाह रही है तो वो देश एकजुट हो, उसको अलग-अलग राजा अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से तोड़ के ना रखे, नेशन स्टेट्स बनना चाहिए। This was the idea of Giuseppe Mazzini. ठीक है, this was the idea of Giuseppe Mazzini. तो अब इसी आइडिया के चलते वो क्या कहते हैं कि Italy could not continue to be a patchwork of small states and kingdom. और वो देखते थे कि मेरा देश जो है, राष्ट्र जो है, इटली जो है, इटालियन स्पीकिंग पॉपुलेशन जो है, जिनका एक जैसा कल्चर है, वो ऐसे छोटे-छोटे पैचवर्क में नहीं रह सकता है। ठीक है, कि छोटी-छोटी किंगडम है, अब सबने बांट के रखा उसे, एक इटालियन ग्रेट इटली जो है वो बनना चाहिए। ठीक है, एक इटालियन यूनिफिकेशन होना चाहिए। तो उस तरह का इनका सोचना था। It had to be forged into a single unified republic within a wider alliance of nation. ठीक है, उनका ये मानना था जब God has not intended nations to be natural, God has intended nations to be natural unit of mankind, तो उसके चलते इटाली, इटली जो है वो ऐसे छोटे-छोटे किंगडम्स में ना रहे। क्या होना चाहिए, in fact it should be forged into a single unified republic. एक सिंगल यूनिफाइड रिपब्लिक में उसे फोर्ज किया जाना चाहिए। This unification alone could be the basis of Italian liberty. और ठीक है, ये जब यूनिफिकेशन हो जाएगा उससे अपने आप देश आजाद हो जाएगा सारे कंजर्वेटिव रिजीम से। तो ही focused on the concept of nation state. तो this was the contribution of Giuseppe Mazzini कि उन्होंने नेशन स्टेट के कंसेप्ट पे फोकस किया। ठीक है, तो मजीनीज रेंटलेस अपोजिशन, ठीक है, Mazzini's relentless opposition to monarchy and his vision of democratic republics frightened the conservatives. और कंजर्वेटिव्स को क्या है, कंजर्वेटिव्स को ऐसे बोला जाता था सो जाओ बेटा नहीं तो गुज़ेपे मज़ीनी आ जाएगा। ठीक है, मतलब conservatives were very afraid of Giuseppe Mazzini. क्यों? क्योंकि गुज़ेपे मज़ीनी ने उस समय पे जब कह सकते हैं कि नेपोलियन के हारने के बाद में एक तरह से क्या है, चीजें ठंडी पड़ गई थी, ठंडी ऐसे पड़ गई थी कि अब कंजर्वेटिव्स का दबदबा था तो, और कंजर्वेटिव्स के पास पावर थी तो वो स्ट्रिक्ट सेंसरशिप वगैरह के चलते लोगों को डरा धमका के भी रखते थे। उस समय पे आवाज उठाना, ठीक है, it is required to be more courageous when no one is standing, ठीक है, फॉर द कॉज। अब क्या होता है, आप खड़े हो जाओगे, आगे, आपके पीछे दस खड़े हो जाओगे तब तो बहुत आसान हो जाती है चीजें, लेकिन जब कोई नहीं खड़ा है तब आप खड़े हो ना, तब क्या होता है, तब ज्यादा करेज लगती है। तो जो फर्स्ट स्टेप रहता है ना वो हमेशा बड़ा लगता है। वही चीज यहाँ पे गुजीपी मजीनी करी, गुजीपी मजीनी ने करी है। और इसी के, इसी के चलते क्या होता है कि जैसे आप देखते हो तो गुजीपी मजीनी को लोग अपोज भी करते हैं, मतलब जो लोग अपोज नहीं करते तो गुजीपी मजीनी का ये जो अपोजिशन था मोनार्की को, इसके चलते जो जितने भी कंजर्वेटिव्स थे ना वो डरते थे। तो अब यहाँ पे क्या एक स्टेटमेंट आया, तो जो मेटरनिक है, ड्यूक ड्यूक मेटरनिक के बारे में बताया था ना, ट्रीटी ऑफ वियना का जिसको जिसने प्रिसाइड किया था, तो ड्यूक मेटरनिक ने यहाँ पे बोल ही दिया आखिरकार। क्या बोला, he described Giuseppe Mazzini as the most dangerous enemy of our social order. Our social order मतलब उनका सोशल ऑर्डर यानी कंजर्वेटिव सोशल ऑर्डर, ठीक है। तो who described, who said this statement that Giuseppe Mazzini is the most dangerous enemy of our social order, ध्यान रखना है। तो ये मेटरनिक ने बोला। वैसे इस, इस चैप्टर में अधिकतर मेटरनिक ने ही बोला है। एक चीज बस ये ध्यान रख लेना, this was the idea given by Giuseppe Mazzini कि God, God had intended nations to be the natural unit of mankind, ठीक है। तो ये थी प्यारी सी कहानी revolutionaries की। अब हम क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, हम पढ़ने वाले हैं द एज ऑफ रेवोल्यूशन। देखो असला बारूद तैयार हो गया है, ठीक है, मतलब revolutionaries ने रेवोल्यूशन के लिए क्या कर दिया, बैकग्राउंड बना दिया है, धमाके आगे होंगे। तो जो एज ऑफ रेवोल्यूशन है ना, उसमें हम यही देखेंगे कि जो कंजर्वेटिव ऑर्डर आ गया था तो आज तो नहीं है कंजर्वेटिव ऑर्डर, खत्म कैसे हुआ, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Magnet Brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, टॉपिक्स, चैप्टर्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है। इन्हें आप बहुत आसानी से यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। और अगर यूट्यूब चैनल पर आपको ढूंढने में दिक्कत जाती है तो सीधे पहुंच जाना कहां, वेबसाइट पर। रास्ता कुछ इस प्रकार है कि गूगल पर जाना है, magnet brains dot com search करना है, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करना है। इस तरह का इंटरफेस आएगा, अपनी क्लास सेलेक्ट करना है। आप जिस भी क्लास में अपनी क्लास सेलेक्ट करो, क्लास के सामने सेलेक्ट करते ही सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। सब्जेक्ट्स जो पढ़ा रहे होंगे यानी कि मैं, ठीक है, और भी हमारे प्यारे टीचर्स, वो सभी आ जाएंगे। आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना है सब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए, चैप्टर, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ है, आराम से घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए, ठीक है। तो और अपने जूनियर सीनियर्स को भी बताना, क्योंकि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक सारा सब कुछ इसी तरह से अवेलेबल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.